दोस्तों, ये जो सामने आप पौधा देख रहे हैं, ये पौधा, एक पौधा आपके kitchen के सभी मसालों की छुट्टी कर देगा। अगर आप गार्डनिंग करते हैं और इससे पहले मेरा वीडियो देखे हुए हैं तो आप इस पौधे को पहचान जाएंगे। नहीं देखे हैं तो वीडियो में हम आगे आपको इस पौधे के बारे में सब कुछ बताएंगे और इस पौधे की केयर भी बताएंगे कैसे करना है। आप जो इसमें सनबर्न देख रहे हैं, ये पत्तियां जली हुई हैं, ड्राई दिख रही हैं आपको, ये बहुत तेज़ धूप होने की वजह से ये पत्तियां जल रही थी, पर अभी मौसम बदल चुका है, रेनी सीजन आ गया, तो थोड़ी केयर हमें इसकी करनी है और साथ में इसमें नई शूट्स, नई ग्रोथ निकल के आने लगी है। तो अभी चूँकि एक दो बारिश हुई है, उसके बाद हमें इसमें जो कंपोस्टिंग करनी है वो कर लेनी है, ताकि ये पौधा आगे और अच्छे से ग्रोथ करे और इसमें और ढेर सारी पत्तियां आएँ, जिससे कि हम अपने kitchen में यूज कर सकें। तो आइए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, ये जो पौधा है इसे गरम मसाला के allspices के नाम से जानते हैं। जो इसकी पत्तियां हैं इसको हम यूज में लेते हैं। इसकी पत्तियों को अगर आप देखेंगे तो जो ये ड्राई लीव्स दिख रही हैं इसको भी आप यूज कर सकते हैं, और जो ग्रीन है, बिल्कुल ग्रीन लीव्स हैं, इन्हें भी हम यूज कर सकते हैं। तो मैं आपको बताऊं, जो इनकी पहले ही बता दूं कि इसकी कंपोस्ट केयर कैसे करनी है। क्योंकि धूप बहुत तेज़ हो रही थी, आप सभी को पता है, तो जो पत्तियां हैं वो जलने लगी थी। अब मौसम बदला है, रेनी बारिश स्टार्ट हो गई है, तो जो सनबर्न था, अब ये जो सूखी हुई पत्तियां ये गिर जाएंगी धीरे धीरे और नई लीव्स निकलनी शुरू हो गई हैं। इन नई लीव्स जो निकल रही हैं उनकी ग्रोथ और अच्छी करने के लिए हमें कुछ चीज़ें करनी होंगी, जिसमें हमें इसमें कंपोस्टिंग करनी है, साथ में जो ड्राई ब्रांचेज हैं इन्हें हमें प्रून करना है। इनकी प्रूनिंग करने से और भी ब्रांचेज आएंगी, और भी घना होगा पौधा और ढेर सारी पत्तियां आएंगी, जिसे हम अपने kitchen में यूज कर सकते हैं। तो जो पहला काम है वो आपको दिखाऊं मैं, इसकी मिट्टी की गुड़ाई करना, जो भी इसमें वीड्स हैं या फिर सूखे पत्ते हैं इन्हें साफ़ करना, क्योंकि रेनी सीजन में फंगस बहुत तेज़ लगता है, मिट्टी में बीमारी पैदा हो सकती है, तो मिट्टी को साफ़ रखना सबसे पहली प्रायोरिटी होती है। दूसरे नंबर पे हमें इस पौधे की जो ये देखिए ड्राई ब्रांचेज हैं, इन सबको हमें प्रून करके हटा देना है। तो आइए पहले हम मिट्टी की सफाई कर लेते हैं। तो दोस्तों, ये जो ड्राई लीव्स आपको दिख रही हैं इन्हें आप कलेक्ट कर लें। मैं वीडियो के आखिर में बताऊंगा कि इन्हें यूज कैसे करना है। बाकी जो लीव्स हैं जो मिट्टी में मिल गई हैं, जो यूज करने लायक नहीं है, उन्हें आप निकाल के अपने कंपोस्ट बिन में डाल सकते हैं। फिर दोस्तों, इसकी हमें गमले की मिट्टी की कर देनी गुड़ाई, और गुड़ाई हमें करनी है डीप, क्योंकि जो हम वाटरिंग करते आए हैं या जो भी है कंपोस्टिंग हमें करनी है तो डीप हमें गुड़ाई करनी है। उसके बाद हम इसमें कंपोस्टिंग करेंगे और मिट्टी जो गीली है डीप गुड़ाई करने से वो नीचे तक, जड़ों तक एयर पहुंचेगी, मिट्टी ढीली हो जाएगी, तो एयरेशन काफ़ी अच्छा होता है गुड़ाई करने से। तो दोस्तों, हमने गुड़ाई कर दी। इस प्रकार देखिए कुछ रूट्स आपकी जो फीडर रूट्स होती हैं वो कुछ डैमेज हो सकती हैं, पर आप उसको बचाते हुए मेन रूट को अच्छे से गुड़ाई कर दीजिए। गुड़ाई करने के बाद दोस्तों जो होता है, अब नेक्स्ट जो स्टेप है उसमें हम कर देंगे जो ड्राई ब्रांचेज है या फिर जो हमें पौधे की शेप लेनी है उसकी प्रूनिंग। तो प्रूनिंग करके हम देखते हैं पौधे की शेप।
तो दोस्तों देखिए, इस प्रकार से हमने इस पौधे को प्रून कर दिया है। काफ़ी अच्छे से पौधा हमारा प्रून हो गया है। तो जो भी अनवांटेड ब्रांचेस थी उन्हें हमने हटा दिया है। साथ में जो नई ग्रोइंग टिप थी उन्हें हमने प्रून कर दिया ताकि यहाँ से नई नई और ढेर सारी सूट्स निकलती रहें। तो इस प्रकार से प्रूनिंग करने के बाद नेक्स्ट स्टेप जो हमारा आता है वो होता है कंपोस्टिंग का। इसमें जो हम कंपोस्ट देंगे दोस्तों वो होती हमारी तीन चीज़ों की मिक्सचर। दोस्तों सबसे नंबर एक पे हम लेंगे काउडंग कंपोस्ट या वर्मी कंपोस्ट, कम से कम दो मुट्ठी। उसके बाद हम लेंगे इसमें एक मुट्ठी नीम खली। रेनी सीजन में आप कोई भी कंपोस्ट दें, नीम खली सबसे ज़्यादा ज़रूरी है उसमें, क्योंकि ये इसमें काफ़ी ज़्यादा माइक्रो न्यूट्रिएंट्स भी होते हैं पौधों के लिए और साथ में ये फंगस से पौधों को, मिट्टी को बचाने का भी काम करता है। अगर चींटियां हैं तो उन्हें भी ख़त्म करता है। और इस प्रकार से हमें करीब 20 से 25 ग्राम हम इसमें ले लेंगे एप्सम सॉल्ट। इन तीनों चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद हम अपने पौधे में, जो गमले में इसे दे देंगे। अब देने का तरीका भी बहुत ही ज़रूरी है जानना। तो दोस्तों इस प्रकार से जो हमने गुड़ाई करी थी, इसकी मिट्टी को हमें क्लोज कर लेना है मेन स्टेम के पास साइड से, इस प्रकार से देखिए चारों तरफ से कर लेना है। और फिर जो हमने कंपोस्ट तैयार किया हुआ है इसको गमले के किनारे किनारे डाल देना है। ऐसा इसलिए करना है दोस्तों क्योंकि जो मेन स्टेम के पास अगर हम कंपोस्ट देंगे तो जो फीडर रूट्स निकल के आती हैं, अगर वो डायरेक्ट हम उन पे कंपोस्ट रख देंगे वहीं पे मेन स्टेम पे, तो वहाँ पे क्या होता है कि रूट्स को डैमेज कर देती हैं। तो हमें किनारे किनारे पे देना है ताकि जो फीडर रूट्स बाहर की तरफ निकल के आ रही वो पौधों को भोजन यहाँ से लेके दें। फीडर रूट्स हमेशा आप देखें गमलों में जब बुआई करते हैं तो बाहर की तरफ निकल के आती हैं। तो इस प्रकार से हमने कम कंपोस्टिंग करने के बाद इसे वापस से मिट्टी से ढक देना है। हमारी मिट्टी अभी नम है इसलिए हम इसमें वाटरिंग नहीं करेंगे। अगर आपकी मिट्टी में नमी नहीं है तो आप इसमें इसके बाद कर दें वाटरिंग। इस प्रकार से जो रूट्स दिख रही हैं इन्हें आप वापस से मिट्टी में दबा दें। अब दोस्तों कंपोस्टिंग करने के बाद आपको एक काम और करना है कि इस पे पत्तियों पे, चूंकि बारिश का मौसम है, तो आप फंगिसाइड पाउडर का जो स्प्रे है वो कर दें, जिससे कि जो इस पे कोई बीमारी लगनी है तो वो नहीं लगेगी, फंगस नहीं पैदा होगा। और 10 से 15 दिन के बाद आप इस पे एप्सम सॉल्ट का स्प्रे या फिर सीवीड का जो लिक्विड है उसका स्प्रे कर सकते हैं, जिससे इसकी पत्तियां और अच्छी चमकदार हो जाएंगी। अब बात करते हैं इसको यूज करने का तरीका।
दोस्तों, ये जो पत्तियाँ हैं, आप इन्हें जो ये ग्रीन पत्तियाँ हैं, इन्हें डायरेक्ट यूज कर सकते हैं। इन्हें आप एक से दो पत्ती तोड़ के आप चाय में डाल के पका सकते हैं, इसका काढ़ा बना के पी सकते हैं, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। साथ में आप इसका जो है तड़का लगा सकते हैं अपनी सब्जियों में, उसके लिए भी बहुत ही उपयोगी है, बहुत ही अच्छी जो सुगंध है इसकी बहुत अच्छी होती है। अगर आप गरम मसाले के इस allspices के पौधे को लगा रखे हैं तो इस प्रकार एक पत्ती तोड़ने के बाद इसे यूँ तोड़ के अगर आप स्मेल करेंगे तो इसमें से आपको गरम मसाले की खुशबू आएगी। इसके साथ साथ आप चाहें तो इनकी पत्तियों को सुखाकर पीस लेते, पीस कर अपने सब्जियों में मसाले के तौर पे यूज कर सकते हैं। तो इसका आप काढ़ा बना के पी सकते हैं, चाय में यूज कर सकते हैं, साथ में पत्तियों को सुखा के उसको पीस करके एज ए गरम मसाले की तरह यूज कर सकते हैं साथ में, और इसका तड़का अपने उसमें दे सकते हैं। और एक चीज़ मैं और बताऊं, अगर इसकी पत्तियों को आप अपने जब चावल बनाते हैं तो उसमें भी अगर इसको डाल देते हैं ये पत्तियां तो इस तरह से मरोड़ के, तो चावल में भी बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। तो उससे आपके जो खाने की खुशबू है वो तो बढ़ती है, साथ में उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा कर देती है। तो अगर अभी तक आपने गरम मसाले ये allspices का प्लांट अपने गमले में घर पे नहीं लगाया है तो एक बार ज़रूर लगाएं और इसको यूज करके देखें। और अगर लगाया है तो आपको कैसा लगा ये पौधा, इसकी जो गुण हैं वो कैसे लगे, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें दोस्तों। बहुत बहुत।